आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, अब आपके GST REGISTRATION Cancel हो जाएंगे। सर क्यों हो जाएंगे कैंसिल, ऐसा हमने क्या कर दिया? तुमने कुछ करा नहीं तभी तो ये कैंसिल होंगे। GST के अंदर एक रूल होता है, रूल नंबर 10A, पता है आप लोगों को? रूल नंबर 10A क्या कहता है भाई साहब कि जैसे ही आप अपना GST में रजिस्ट्रेशन कराते हो उसके बाद उसके अंदर अपना बैंक अकाउंट की डिटेल डाल दो। इसका मतलब जब आप GST नंबर लेते हो उस टाइम पर आपको बैंक अकाउंट डिटेल नहीं डालनी होती, और जैसे ही GST नंबर आ जाता है उसके 30 दिनों के अंदर अंदर या जो भी तुम्हारी GSTR 1 या IFF की डेट होती है, जो भी पहले डेट आएगी वो आपको बैंक अकाउंट डिटेल अपनी फर्निश करानी है। मतलब GST नंबर आते ही अपना बैंक अकाउंट खुलवा लेना है। अब बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं कि भाई अपना GST नंबर ले लिया उसके बाद अपना बैंक अकाउंट अपडेट ही नहीं करते। तो इन्होंने एक एडवाइजरी जारी करी है और एडवाइजरी जारी करके बोला है कि भाई साहब इस बात को सुन लो, अगर तुमने अपना बैंक अकाउंट अपडेट नहीं कराया, कितने दिनों के अंदर, 30 दिनों के अंदर अगर आपने अपना बैंक अकाउंट अपडेट नहीं कराया तो इस बात को ध्यान से समझ लेना, आपका GST REGISTRATION सस्पेंड हो जाएगा। ठीक है ना। अपने आप ऑटोमेटिकली आपको REG फॉर्म 31 आ जाएगा कि भाई आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हो चुका है, और उसके बाद ना तो आप अपनी GSTR 1 भर पाओगे ना IFF भर पाओगे। ठीक है ना, क्योंकि rule10a में लिखा हुआ है 30 दिनों के अंदर या जो GSTR 1 या IFF की डेट है उससे पहले आपको अपना बैंक अकाउंट अपडेट कराना है। तो अगर आपने नहीं कराया तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन सस्पेंड हो जाएगा। इसके बाद अगर आप अपना बैंक अकाउंट अपडेट करा देते हो तो वो ऑटोमेटिकली रिवोक हो जाएगा। ठीक है ना, वो ऑटोमेटिकली पोर्टल क्या कर देगा, वो रिवोक कर देगा। ठीक है ना, आपको जो इंटीमेशन आ रही है उसमें आप रिप्लाई डाल देना और आपका वो रिवोक हो जाएगा। ठीक है, वैसे तो ऑटोमेटिकली करे, अगर नहीं होता है तो आप अपना रिप्लाई डाल देना। लेकिन अब आपका रजिस्ट्रेशन क्या है, सस्पेंड हो गया, उसके बाद भी आप बैंक अकाउंट डिटेल अपडेट नहीं कर रहे, आपको REG 31 भी आ गया, तो उसके बाद ये कह रहे हैं कि आपका रजिस्ट्रेशन हम कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है ना, इस चीज को ध्यान रखो कि अगर आपने REG 31 के 30 दिनों के बाद भी अपने बैंक अकाउंट को अपडेट नहीं करा तो हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देंगे। तो अब आपको क्या करना है भाई, जो जिस जिस जिसका भी आप GST नंबर ले रहे हो सबका सबसे पहले बैंक अकाउंट खुलवा लो। अगर बैंक अकाउंट नहीं खुलवाओगे तो पहले सस्पेंड होगा और फिर आपका कैंसिल हो जाएगा। तो अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो अपने बैंक अकाउंट को अपडेट करा कर रखें। और अगर इस तरह की सारी जानकारी आप लेना चाहते हैं तो हमारा अर्जुन बैच, ठीक है ना, आप लोगों को पता ना अर्जुन बैच, हाँ जी अर्जुन बैच स्टार्ट हो चुका है। तो फटाफट से फटाफट से उसे ज्वाइन कर लो। सर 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 एक चीज़ बताओ, अर्जुन बैच की जो क्लासें निकल गई हैं उसका क्या होगा? टेंशन क्यों ले रहे हो? अर्जुन बैच की जो क्लासें निकल गई हैं उसकी हम आपको रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करा देंगे, उसकी हम आपको रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करा देंगे। तो उसकी रिकॉर्डिंग हमारे ऐप में है, तो ऐप को डाउनलोड करो, अर्जुन बैच लो। सर मुझे तो इनकम टैक्स भी सीखना है, मुझे तो Balance Sheet फाइनलाइजेशन भी सीखनी है, मुझे तो TDS की रिटर्न भी सीखनी है, तो कोई बात नहीं, फरवरी से हम इस बैच को भी स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये वाला बैच भी फरवरी से ले लो, ठीक है। सर मुझे तो दोनों ही सीखने हैं, तो कॉम्बो बैच ले लो, तुम्हारे लिए कॉम्बो में ऑफर आया हुआ है। तो फटाफट से ऐप को डाउनलोड करो, ठीक है ना, और अपनी नॉलेज को अपडेट करो। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.